नमस्कार दोस्तों, guide of mad में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आप लोगों का दोस्त अभिषेक और दोस्तों आज की video होने वाली है बहुत ही ज़्यादा स्पेशल, क्योंकि आज जो मैं कॉन्सेप्ट लूंगा वो है advance data validation. दोस्तों अगर आप लोगों ने Data Validation कॉन्सेप्ट नहीं समझा है तो आप लोग मेरी बेसिक video है Data Validation पर, वो चेक कर सकते हैं। लेकिन आज मैं advance data validation को कंसिडर करने जा रहा हूं और आप लोगों को खासकर यहां पर जो मैं पॉइंट समझाऊंगा Data Validation का, वो कौन सा पॉइंट है जरा मैं आपको बता देता हूं। डेटा टैब पर अगर आप लोगों को यहां पर Data Validation option दिखता है तो आप लोग इस पर जाते हैं और बेसिकली ये सारे ऑप्शन है आप लोग यूज करते हैं, लेकिन इनमें एक बहुत ही स्पेशल ऑप्शन होता है जो होता है कस्टम। इसको आज हम यूज करने वाले हैं अच्छे तरीके से, because reason is that अगर आपको मल्टीपल कंडीशंस का इस्तेमाल करना है तो आप मल्टीपल वैलिडेशन नहीं लगा सकते किसी भी एक ऑप्शन से, लेकिन अगर आप कस्टम को इस्तेमाल करना जानते हैं तो आप मल्टीपल वैलिडेशन लगा सकते हैं, यानी आप लोग आ, कई सारे कंडीशंस के बेसिस पर अपना वैलिडेशन लगा सकते हैं, डेटा को वैलिडेट कर सकते हैं, डेटा को रेस्ट्रिक्ट कर सकते हैं बहुत सारे वैलिडेशन के बेस पर। तो ये आज हम सीखने वाले हैं इस video में, इसी को बोलते हैं advance data validation. तो चलिए शुरू करते हैं। आप लोग देख सकते हैं मेरे सामने है एक छोटा सा क्वेश्चन जिसमें मैंने आप लोगों को बताया है कि ऑर्डर आईडी आप लोगों को कुछ इस प्रकार से दी गई है, क्लियर है। अब आप देख सकते हैं यहां पर ऑर्डर आईडी आप लोगों को इस प्रकार से दी गई है, लेकिन मुझे यहां पर ऑर्डर आईडी के अंदर एक कंडीशन सेटअप करनी है, वो ये है कि मेरी ऑर्डर आईडी कुछ इस तरह से हो, लाइक that, कि अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि ऑर्डर आईडी कुछ इस प्रकार ही लिख पाऊं, ऐसा मैं रेस्ट्रिक्शंस करना चाहता हूं इस पूरे कॉलम के अंदर। तो दोस्तों ऑर्डर आईडी से रिलेटेड ये मैंने एक कॉन्सेप्ट लिख दिया कि मेरी ऑर्डर आईडी इस प्रकार होनी चाहिए, लेकिन इस ऑर्डर आईडी से रिलेटेड ये चार बातें मुझे प्रूव भी करनी है, यानी अगर मैं इन चार बातों को तोड़ता हूं तो मेरी ऑर्डर आईडी काम नहीं करनी चाहिए, ये मैं चाहता हूं। और ये चार बातें क्या है जरा ध्यान से देखिए। पहली बात यह है कि मेरी जो ऑर्डर आईडी है वो यूनिक होनी चाहिए। दूसरी बात यह है कि मेरी ऑर्डर आईडी पांच डिजिट की होनी चाहिए। तीसरी बात यह है कि मेरी ऑर्डर आईडी का फर्स्ट थ्री लेटर जो है आईडी डैश होना चाहिए। और चौथी बात यह है कि मेरा जो ऑर्डर आईडी है वो सिर्फ और सिर्फ टेक्स्ट होना चाहिए, कोई नंबर नहीं होना चाहिए। इन चार बातों को अगर मैं प्रूव कर देता हूं तो ये मैं आप लोगों को Data Validation के अंदर लगाकर दिखा सकता हूं। तो चलिए एक एक करके इन सारे क्वेश्चंस का हम लोग आंसर करते हैं। और ये बेसिकली मैंने यहां पर बना रखे थे, आप देखिए इन्हीं के बेसिस पर मैं आप लोगों को समझाता हूं कि ये सारे क्वेश्चंस कैसे होंगे। तो पहले मैं सिंगल सिंगल सब कुछ समझाता हूं। जैसे कि क्वेश्चन नंबर टू है जिसमें आईडी पांच डिजिट की होनी चाहिए। तो दोस्तों बेसिकली करना क्या होता है आप लोगों को, जब भी कोई सेल आप रेफरेंस में बनाते हैं तो यहां पर आप लोगों को फॉर्मूला अप्लाई करना होता है। आप देख सकते हैं यहां पर मैंने अप्लाई किया है लेंथ फॉर्मूला, और लेंथ फॉर्मूले के थ्रू मुझे बताया गया है। जब मैंने यहाँ पे लेंथ फॉर्मूले को पुट किया तो इसने मुझे जो रिजल्ट दिया, आप देख सकते हैं ये जो रिजल्ट आया है वो फाइव आया है।
अब मैं जानता हूं कि मुझे ये फाइव करेक्टर का चाहिए, तो मैं इसके साथ अपनी कंडीशन को लगा दूंगा इक्वल्स टू फाइव। ओके, बट अगर मैं चाहता हूं कि वो फोर डिजिट का भी एक्सेप्ट कर ले, वो थ्री डिजिट का भी एक्सेप्ट कर ले, टेक्स्ट की लेंथ पांच से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, तो मैं यहां पर लेस देन इक्वल्स टू का साइन लगाऊंगा, जिससे कि वो एक भी एक्सेप्ट कर लेगा, दो भी एक्सेप्ट कर लेगा, तीन भी एक्सेप्ट कर लेगा, चार भी एक्सेप्ट कर लेगा, यानी कि कोई भी ऐसी वैल्यू को एक्सेप्ट कर लेगा जो एक से लेकर पांच तक है। लेकिन अगर मैं चाहता हूं कि मेरी वैल्यू सिर्फ और सिर्फ एक्सेप्ट करे पांच डिजिट की, तो आपको लिखना होगा इक्वल्स टू फाइव। तो देखिए दोस्तों, जहां जहां पर आप लोगों का पांच करेक्टर था वहां वहां तो ट्रू आ रहा है, और जहां जहां पर पांच करेक्टर नहीं था वहां पर फॉल्स आ गया। चलिए देखते हैं दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं। दूसरे क्वेश्चन में आप लोग को बोला गया था, आ, अगर अपने थर्ड क्वेश्चन की तरफ चले तो थर्ड क्वेश्चन में आप लोगों को बोला गया था कि जो ऑर्डर आईडी का फर्स्ट थ्री लेटर है वो होना चाहिए आपका आईडी डैश। तो आप लोग को आईडी डैश निकालने के लिए आपको एक फंक्शन इस्तेमाल करना होगा जो कि है लेफ्ट। अब लेफ्ट फंक्शन आप लोग जब भी इस्तेमाल करते हैं तो वो आपसे पूछता है टेक्स्ट और नंबर ऑफ कैरेक्टर। तो टेक्स्ट तो आपने ले लिया, उसके बाद आप नंबर ऑफ कैरेक्टर बताएंगे कि कितने कैरेक्टर्स आपको लेफ्ट के पिकअप करने हैं। तो आपने लेफ्ट के तीन कैरेक्टर्स को पिकअप कर लिया यहां से, ठीक है। उसके बाद आप लोगों ने बताया वो तीन कैरेक्टर्स क्या होने चाहिए, तो वो तीन कैरेक्टर्स आपके आईडी डैश होने चाहिए, आपने बता दिया। तो ये कंडीशन अगर वो प्रूफ हो जाती है तो आप लोगों का ये ट्रू आ जाएगा, अदरवाइज ये फॉल्स आ जाएगा। तीसरी कंडीशन जो है आप लोग की मोस्ट इंपॉर्टेंट है और वो है आप लोगों की कि ऑर्डर आईडी यूनिक होनी चाहिए। दोस्तों यूनिक में आप लोग को थोड़ा सा ध्यान रखना होगा कि यहां पर सबसे पहले आप लोग को रेंज देखनी होगी। अब काउंट इफ मैंने यहां पर क्यों यूज किया है, जरा ध्यान से देखिए। काउंट इफ में मैंने रेंज को सिलेक्ट किया है, यानी इस पूरी रेंज में मैंने पहले सेल को काउंट किया है। इसी तरीके से मैं जब इसे ड्रैग कर दूंगा इस फॉर्मूले को, तो ये हर रेंज में C four then C five then C six, यानी हर वैल्यू को काउंट करेगा और आपकी हर वैल्यू जितनी बार भी होगी वो रिजल्ट दे देगा। जैसे कि अगर मैं इसे वन को हटा दूं तो आप देखिए यहां पर जो रिजल्ट आ रहा है वो कुछ इस प्रकार आ रहा है। अभी ये सारी वैल्यू एक ही बार आ रही है पूरी रेंज में, इसलिए कहीं पर भी एरर नहीं आ रहा, कहीं पर भी फॉल्स नहीं आ रहा। लेकिन जैसे ही कोई वैल्यू दोबारा रिपीट होगी आप देखिएगा ये आप लोगों को यहां पर एरर दे देगा, ठीक है। बिकॉज रीजन इज दैट कि आपकी वो वैल्यू दोबारा रिपीट नहीं होनी चाहिए, दैट्स अ पॉइंट. तो मैं आप लोगों को दिखाना चाहूंगा, Data Validation मैंने इस पर अप्लाई कर रखा है, तो एक बार हटा देते हैं Data Validation, फिर मैं आप लोग को चेक कराता हूं। ये देखिए मैंने यहाँ पे Data Validation लगा रखा है, इसे क्लियर कर दिया। और अब अगर मैं यहाँ पर सेम ऑर्डर आईडी पिकअप करता हूँ तो आप देखिए यहाँ पर टू आ गया है, जिसकी वजह से यहाँ पर भी टू आ गया और यहाँ पर भी टू आ गया, यानी कि ये जो पूरी रेंज में ये नंबर है ये दो बार आ रहा है। तो आपको क्या करना है, इसे रिस्ट्रिक्ट करना है इक्वल्स टू वन। तो आप इक्वल्स टू वन कर दीजिए, जिससे क्या होगा ये पूरी रेंज में वन टाइम रिस्ट्रिक्ट हो जाएगा, और अगर ये वन के बराबर नहीं होगा तो ये फॉल्स दे देगा। ओके, तो इस तरीके से आप ये भी कर सकते हैं। उसके बाद आप लोगों को चौथा क्वेश्चन जो मिलता है वो है टेक्स्ट का। तो आप लोगों को सिंपली टेक्स्ट के लिए यूज करना है इस टेक्स्ट फंक्शन, और इस टेक्स्ट फंक्शन आप लोगों को ट्रू और फॉल्स वैल्यू ही देगा, तो आप लोग को इसमें कंपैरिजन के लिए कुछ भी यूज नहीं करना है। सिंपली आप इस टेक्स्ट लगाइए और ब्रैकेट में इस सेल को रख दीजिए, तो ये आपको अगर इस सेल में टेक्स्ट लिखेंगे तो ये आपको रिजल्ट ट्रू देगा, और अगर आप कोई नंबर टाइप कर देंगे तो ये फॉल्स दे देगा। ठीक है, तो ये बात आप लोगों को समझ में आ गई। अब आपको क्या करना है, अब आपको इन सारी कंडीशंस को एक साथ यूज करना है। तो आप लोग इन सारी कंडीशन को एक साथ यूज कर सकते हैं एंड फंक्शन की मदद से, क्योंकि एंड के अंदर आप कंडीशंस रख सकते हैं दोस्तों। ये देखिए, मैं एंड फंक्शन के अंदर इन सारी कंडीशंस को रख चुका हूं, और अब इन सारी कंडीशंस को मैंने एंड फंक्शन के अंदर इस्तेमाल करना है और ये Data Validation में मैं यूज कर सकता हूं। तो अब मैं अगर इसे सिलेक्ट कर लूं, एंड फंक्शन के अंदर ये सारी कंडीशन को मैंने रख दिया है और कॉपी कर लेता हूं इस रेंज को, आ, उसके बाद इस एरिया को सिलेक्ट करके मैं प्रेस करूंगा ऑल्ट डी एल। जैसे ही मैं ऑल्ट डी एल प्रेस करूंगा, एनी वैल्यू की जगह मुझे लेना होगा कस्टम, और यहां पर मैं फॉर्मूले में पेस्ट कर दूंगा और अब ओके प्रेस कर दूंगा। और अब कोई भी नंबर, देखिए पहले से जो नंबर टाइप हो उन पे तो ये काम नहीं करता, लेकिन अगर कोई नया नंबर टाइप करेगा तो वो इस पर वर्क जरूर करेगा। तो अब अगर आप देखें तो यहां पर कोई वैल्यू अगर आप रिपीटेड लिखेंगे तो वो अलाउ नहीं करेगा, आप लोग फाइव डिजिट की नहीं लिखेंगे तो अलाउ नहीं करेगा, यूनिक नहीं लिखेंगे तो अलाउ नहीं करेगा, आईडी डैश नहीं होगा तो अलाउ नहीं करेगा, यानी सारे रीजंस अगर आपके पूरे नहीं होते तो वो अलाउ नहीं करेगा। इसी तरीके से अगर आप देखें तो यहाँ पर एक क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर और बना रखा है। अगर मोबाइल नंबर के केस में आप लोग Data Validation इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इस तरीके से यूज कर सकते हैं। उसमें तीन सवाल आपके लिए बेसिकली होंगे कि ये मोबाइल नंबर यूनिक होना चाहिए, नंबर होने चाहिए और दस डिजिट का होना चाहिए। तो अगर आप देखें तो मैंने यहाँ पर एक फॉर्मूला यूज किया हुआ है जिसमें मैंने लेंथ को इस्तेमाल किया है, और अगर आप देखें तो यहाँ पर मैंने यूनिक के लिए काउंटिव को इस्तेमाल किया है, और तीसरा जो फॉर्मूला मैंने इस्तेमाल किया है वो है नंबर। जैसे मैंने इस टेक्स्ट इस्तेमाल किया था, यहाँ पर मुझे इस नंबर इस्तेमाल करना था, तो मैंने तीनों फॉर्मूले को यूज कर लिया है। अब अगर मैं इसे Data Validation में पेश करूंगा तो कोई पर्सन इस पूरी रेंज में टाइप नहीं कर पाएगा रॉन्ग नंबर, डुप्लीकेट नंबर और 10 डिजिट से कम नंबर। ओके, तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग को इस video से काफी अच्छी जानकारी मिली होगी। अगर आपको video पसंद आई तो प्लीज इसे लाइक शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी दबा देना। मिलते हैं अगली video में एक और नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए guide of mad.